अभिनंदन, आभार और बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों ज्योतिष विज्ञान के इस ऐतिहासिक चैनल पर, और मैं हूँ आप सबका एस्ट्रो दोस्त RUPEN R Shah. ग्रहों की बैलेंसिंग के दैनिक प्रयोग का सेगमेंट MKSA मार्च 2019 से इस सफर की शुरुआत हुई। 2023 के वर्ष का कल आखिरी दिन है। 1 जनवरी 2024 से देवगुरु जो मेष राशि में अभी तक वक्री चल रहे थे मार्गी हो जाएँगे। काल पुरुष की कुंडली में मेष राशि में देवगुरु का मार्गी होना बहुत ही शुभ प्रभाव लेकर आएगा। तो आखिरी दिन क्या मास्टर की करेंगे? 24 घंटों का एक प्रयोग साहब, प्रयोग अजीब से लग सकते हैं। ट्रेडिशनल वे को फॉलो कर रहे हैं तो कई प्रयोग के बाद मन में प्रश्न उठ सकता है कि ये ज्योतिष कैसे हो सकता है, लेकिन करके देखिए, सिद्धांत प्राचीनतम ज्योतिष के ही है, इनोवेशन आपके इस एस्ट्रोदोष का है। 24 घंटों में कोई चमत्कार नहीं होगा, रातों रात करोड़पति बनाने की कोई स्कीम नहीं है। लेकिन युग परिवर्तन के दशक का मूवी चल रहा है साहब, अभी तो इंटरवल तक भी नहीं पहुँचे। 2025 के मध्य भाग में इंटरवल आएगा और उसके बाद मेन सेकंड पार्ट शुरू होगा क्लाइमैक्स तक 2029 तक। ये थोड़ा सा ज़्यादा लीथल रहेगा। कोविड से शुरू होके जो जो तक जो भी चीज़ें हम 2025 के मध्य भाग तक देखने वाले हैं, प्राकृतिक आपदाएँ देख ली, युद्ध वाली परिस्थितियाँ देख ली, कोविड देख लिया, तो कई लोग सोच रहे होंगे कि अब सब कुछ तो देख लिया, अब देखिए कि अभी अब कितना कुछ देखना बाकी है। डरा नहीं रहा हूँ, समझा रहा हूँ। पाँच लाख के ऊपर का परिवार है दोस्तों, लेकिन यहाँ पे प्रतिदिन पंद्रह बीस हजार लोग प्रतिदिन देख रहे हैं, कर रहे हैं, मतलब उनके परिवार के साथ जुड़ रहे। एक परिवार चार लोगों का मान लीजिए तो शायद मैक्सिमम एक लाख लोग जुड़ रहे हैं यहाँ पे दैनिक रूप से। जैसे ही ये शनिदेव का राशि परिवर्तन हो जाएगा मीन राशि में, उसके बाद जो परिस्थितियाँ बनेगी, जो मैं हर दिन कह रहा हूँ, ये समझ में आने लगेगा कि क्यों ये ज़रूरी था। उसके बाद देखिए यहाँ पे चीज़ें क्या बनती है, लेकिन तब तक नियमित कार्य तो करना है। आखिरी दिन रविवार का दिन है, मास्टर की कब करनी है? सुबह सुबह में, <coughs> और सूर्योदय के <coughs> दो ढाई घंटे तक कर लीजिए, मतलब नौ साढ़े नौ बजे तक सुबह में कर ले तो ज़्यादा अच्छा है। दोपहर के बारह बजे ये प्रयोग करने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। स्नान किया है नहीं किया है कोई मतलब नहीं, सुबह में नौ साढ़े नौ बजे तक ये प्रयोग कर लीजिए सूर्योदय के बाद। आपके वहाँ पे सूर्य के दर्शन, सूर्य देवता के दर्शन होने चाहिए। उनके सामने एक ही बिना टकटके लगाए, मतलब जो त्राटक जैसा जैसा कहते हैं, बिना पलके झपकाए एक ही नज़र से सूर्य को देखते रहिए। सुबह सुबह में क्योंकि डायरेक्ट नहीं आता तो आप, आपकी आँखों को वो नुकसान नहीं करता। इससे कोई नुकसान तो नहीं होता। तो जब कुछ सेकंड से ज़्यादा आप देख नहीं पाएँगे। ऑन एन एवरेज पंद्रह बीस सेकंड, मैक्सिमम तीस सेकंड, एवरेज टाइम में पंद्रह से तीस सेकंड। और अगर आपको त्राटक का अनुभव है या फिर आप उस मार्ग पे आगे बढ़े हुए हैं तो शायद पैंतालीस सेकंड एक मिनट। वो तो बहुत कम लोग होंगे, जो भी हो गए ये पंद्रह से तीस सेकंड के बीच का खेल होगा। आपने देखा वहाँ पे आप फिर वो उस तेज से आपकी आँखें बंद हो जाएगी। तो जब लगे कि अब आँख बंद करनी पड़ेगी तो वहीं पे खड़े हो जाइए और आप मान लीजिए कि इस तरफ से सूरज को देख रहे थे ऊपर सूर्य देवता को, तो आँखें बंद कर लीजिए और वहीं पे खड़े खड़े मुँह दूसरी ओर कर लीजिए, सूरज की ओर से थोड़ी सी अलग डायरेक्शन में, और यहाँ पे देखते रहिए। अब क्या दिखेगा आपको? क्योंकि आपने सूर्य देव का को देखा है, ये आग्नेय चक्र है, ये सभी को पता है। ये आग्नेय चक्र को उस सूर्य की ऊर्जा से किस प्रकार से एक्टिवेट किया जाता है, आपको क्या दिखेगा? कोई भी कलर दिखेगा, इंडिगो हो सकता है, रेड हो सकता है, येलो, ग्रीन हो सकता है, कुछ अलग-अलग आकृतियाँ दिखेंगी, राउंड हो सकता है, पैराबोला हो सकता है, बहुत सारे छोटे-छोटे राउंड दिख सकते हैं। वो राउंड फिर इकट्ठे हो जाएँगे, कलर चेंज होगा, शेप चेंज होगा। वो जो कुछ भी हो रहा है यहाँ पे देखते रहिए, उसे, उस एनर्जी को देखते रहिए और मन ही मन बोलते रहिए। जब तक वो आपको वो दिखे, कलर चेंज, शेप चेंज, तब तक उसे कहते रहिए मन ही मन कि अब से मेरे जीवन का आने वाला हर एक क्षण सुख, शांति और समृद्धि से भरा हुआ हो। हे परम शक्ति की एनर्जी, आपसे यही प्रार्थना है। ये वो ऊर्जा है, डायरेक्टली या अनडायरेक्टली हम सोलर एनर्जी के ऊपर डिपेंडेंट है। हम कितना भी विकसित क्यों ना हो जाए, जिस दिन सूर्य ऊर्जा पृथ्वी के ऊपर आनी बंद हो जाएगी, जीव सृष्टि का अस्तित्व नहीं रहेगा। तो उसकी एनर्जी को हम ट्रांसफर कर रहे हैं यहाँ पे, और आग्नेय चक्र पे मन ही मन पूरे भाव से जब तक वो दिख रहा है, तो 24 घंटों का दिन है साहब, एक आध मिनट, एक डेढ़ मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा। कौन क्या सोचेगा ये सोचने के लिए मत जाइए, कहीं पे भी खड़े खड़े कर लीजिए। तो ये होगी मास्टर की, नियमित रूप से करने लगिए साहब। मास्टर की के स्वरूप में 24 घंटों का एक प्रयोग है, मैं व्यक्तिगत अनुभव से कह रहा हूँ, ये नियमित रूप से करने लगिए। जब ये एक्टिवेट होने लगेगा फिर देखिए कि क्या चमत्कार होता है। कई बार आपके साथ हुआ होगा ना कि आपने कुछ सोचा कि वो मुझसे मिलने आएगा, फलाना ठिकाना, कोई आपका दोस्त, रिलेटिव, या उसका फ़ोन आना चाहिए, कोई अभी इतने दिनों से बात नहीं हुई, मिले नहीं, और अचानक से वो घटनाक्रम हो गया, या फिर कुछ घटनाक्रम हुआ और आपको लगता है कि यार ये तो दूसरी बार हुआ है, ये हम पहले देख चुके हैं, तो वो सपने भी आपको याद आने लगेंगे। वो सारी चीज़ें पहले आप ड्रीम में देखना शुरू कर देंगे और जब फाइनली ये अच्छी मात्रा में एक्टिवेट हो जाता है, अच्छी मात्रा में कह रहा हूँ, ये महादेव के लेवल की तो बात ही नहीं है, लेकिन थोड़ी सी अच्छी मात्रा में जब ये एक्टिवेट हो जाता है तो उसके बाद विचार सिद्धि का अनुभव आपको होने लगेगा कि आपने जो भी विचार किया फिर अपने विचारों के ऊपर आपको कंट्रोल रखना पड़ेगा। किसी को, किसी के बारे में नेगेटिव थॉट्स नहीं लाने हैं, तो वो चीज़ें भी सरलता से होने लगेगी। ये सेकंड हाफ है, लेकिन मास्टर की के स्वरूप में एक दिन का प्रयोग है। क्योंकि मैंने इसका बहुत अभ्यास किया है तो मैं कह रहा हूं कि ये करने योग्य है, अब एक पैसे का खर्च नहीं है साहब, जरूर से करना चाहिए। सुवर्ण अक्षर, छोटा सा प्लेन पेपर लीजिए, स्क्वायर चौकोर, <clears throat> उसके ऊपर जो अक्षर हम बताएंगे वो आपको हिंदी में लाल पेन से लिखना है। <clears throat> 24 घंटों के लिए उस पर्ची को अपने पास रखिए। दूसरे दिन जब नया सुवर्ण अक्षर आप लिखेंगे तो पुरानी वाली पर्ची को बीच में से दो भाग में फाड़ दीजिए। घर के बाहर किसी भी पेड़ या पौधे के नीचे रख दीजिए। पेड़ पौधा नहीं है तो कहीं पे साइड पे रखिएगा, किसी का पैर वगैरह ना पड़े। कागज को डस्टबिन में मत डालिए और जलाइएगा मत। सब कुछ पॉसिबल नहीं है तो लास्ट ऑप्शन में अपने उल्टे हाथ की हथेली के सेंटर में लिखिए। राइट ही है तो लेफ्ट हैंड की हथेली के सेंटर में, लेफ्ट ही है तो राइट हैंड की हथेली के सेंटर में। अक्षर भी एक विज्ञान होता है। मास्टर की और सुवर्ण अक्षर इकट्ठे ज्यादा प्रभावी होते हैं, दोनों को कीजिए। कल का सुवर्ण अक्षर जो आप लिखेंगे वो है महादेव वाला म। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा हुआ है। ब्लास्टिंग बर्थडे और एनिवर्सरी, सॉरी, किसी भी वर्ष में 31 दिसंबर आपका जन्मदिन है या फिर आपकी मैरिज एनिवर्सरी है, प्रयोग एक पॉजिटिविटी पूरे वर्ष के लिए। बर्थडे है तो खुद करना है, मैरिज एनिवर्सरी है दोनों करे तो ज़्यादा अच्छा है। ये जो सूर्य त्राटक का एक अनोखा प्रयोग बताया, आने वाले एक वर्ष के लिए इसे अपने जीवन का हिस्सा बना लीजिए। अगली बर्थडे या एनिवर्सरी पे मिलेंगे कि इतना साधारण सा दिखने वाला प्रयोग आपके व्यक्तिगत और पारिवारिक जीवन में कितनी सकारात्मकता ला चुका है। अनुभव करके तो देखिए। आपको पॉजिटिविटी मिल रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए, आपके जितने भी अपने हैं उन्हें शेयर कीजिए, जितने भी सोशल मीडिया के माध्यम है वहां पे शेयर कीजिए। RUPEN R Shah नाम के इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, साथ वाला बेल आइकॉन दबा दीजिए और उसके बाद तीन ऑप्शंस आएंगे, ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। हमसे अगर लाइफ के किसी प्रॉब्लम के लिए सॉल्यूशन चाहते हैं, स्वागत है आपका। WhatsApp number nine seven one four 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 three one one zero.
Nine seven one four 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 three one one zero. Call मत कीजिएगा, कॉल्स हम नहीं ले पाएंगे। अपना नाम, बर्थ डिटेल्स और प्रॉब्लम्स डिटेल्स के साथ व्हाट्सएप नंबर के ऊपर लिख दीजिए। अक्षय जी आपको वहाँ पे मिलेंगे, प्रोसीजर वहाँ पे समझा दिया जाएगा। नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद।